अस्सलाम वालेकुम। BasharsKitchen में आप सबका खुश आमदीद। Bashar's Kitchen में आज हम बनाने वाले हैं समर refreshing drink एक मुनफरद और अनोखे अंदाज़ में। ये मैं आपको बताऊँ, मैंने ये रेसिपी मैंने यूट्यूब पे ही देखी थी और मुझे बड़ी पसंद आई। मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अच्छा, इसको बनाने के लिए हमें चाहिए, ये हमारे पास जेली है। ये जुनैद जमशेद की मैंने फ़र्स्ट टाइम देखी है। वैसे तो रिफान जेली हम यूज़ करते हैं, खैर ये भी अच्छी बन गई थी। और हमारे पास है ये साबूदाना। साबूदाने को अगर आप रात भिगो के रख लें और फिर ऐसे बॉयल करें तब और भी ये फूलेगा, लेकिन मैंने ऐसे ही बना लिया। अच्छा, हमने साबूदाना को पहले ऐसे हमने बॉयल कर लिया, तकरीबन 10 से 15 मिनट इसे लगे इस तरह से फूलने में, ठीक है। जैसे ये फूल जाएगा हम इसे जाली में छान के एक साइड में फ्रिज पे रख लेंगे और साथ हम बना लेंगे जेली। मैंने दो फ्लेवर लिए थे, एक स्ट्रॉबेरी फ्लेवर था और एक ये वनीला फ्लेवर था। ये हमने दोनों बना लिए, ठीक है। और इनको हमने एक डिश में या जो भी पैन आपके पास हो जिसमें आप इसको ठंडा होने के लिए रख दें। और जैसे ये जेली बिल्कुल ही रूम टेम्परेचर पे रखनी है, फ्रिज में ना रखिएगा। अच्छा, इसको हमने इस तरह से ये देखिए तकरीबन आधा घंटा हमने वेट किया और साथ में ये जेली रेडी हो चुकी है। हमने इसको इस तरह से कट के छोटे छोटे पीसेस में इसको डिवाइड कर लिया। ये देखिए बिल्कुल हमारी जेली रेडी है, ठीक है। अब हम एक बोल लेंगे, उसमें मैंने ये कंडेंस मिल्क ऐड किया, ठीक है। इस पूरी रेसिपी में हम शुगर ऐड नहीं करेंगे क्योंकि इस मिल्क में पहले से ही बहुत ज़्यादा शुगर है। साथ हमने एक कप क्रीम ऐड की, ये मैंने फ़्रेश क्रीम ही ऐड की थी, डिब्बे वाली क्रीम मैंने यूज़ ही नहीं की। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे ताकि ये जो कंडेंस मिल्क है इसमें थोड़ा सा थिकनेस पन होता है, इसको हम इस अच्छी तरह से हिला के इसमें हम दूध ऐड करेंगे। ये देखिए ये एक हल्का गाढ़ा सा पेस्ट बन गया, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं कह सकते लेकिन थोड़ा सा थिक था ये, ठीक है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। साबूदाना, ये देखिए आप फ्रिज में रखने के बाद इस तरह से ये बिल्कुल ही ऐसे चिपका चिपका सा बन गया था, पिलपिला सा हो गया था। जैसे हम इसको ऐसे हिलाते जाएंगे तो ये बिल्कुल ही इसके बीन्स अलग होते जाएंगे। ये देखिए ये बॉल बिल्कुल अलग होते जा रहे हैं। अब हम इसमें मैंगो के स्लाइस छोटे छोटे से मैंने काटे थे वो हमने इसमें डाल दिए।
आप एक से डेढ़ मैंगो इसमें ऐड कर सकते हैं या जितना आप इसको मज़ीद गाढ़ा करते जाएं, ठीक है। अब हम इसमें साथ ही जेली ऐड करेंगे, हिला लें। जेली ऐड करते हुए जिसका इसका थोड़ा सा कलर निकला था, लेकिन मुझे लगा ये कलर चेंज हो जाएगा दूध का, लेकिन नहीं, आप देखें बिल्कुल दूध की अपनी शक्ल बिल्कुल बरकरार है। हमने इसमें वनीला फ्लेवर भी डाल दी, जेली दोनों हमने ऐड कर दी। हिला लेंगे अच्छी तरह से। हिला लेने के बाद मैंने ये देखिए, ये इसकी फ़ाइनल लुक है। ये देखिए, आप चाहे इसे चम्मच के साथ खा लें या इसको ऐसे गिलास में। मैंने इसको थोड़ी देर के लिए जग में डाल के और इसको मैंने फ्रिज में रख दिया। ये हमारा बिल्कुल ड्रिंक रेडी है। ये सात से आठ घंटे आप इसको सेव कर सकते हैं। पूरी रात रखने से ऐसा ये होगा कि इसमें आप देखेंगे ये मैंगो है ना, ये अपनी शक्ल चेंज करना शुरू कर देते हैं और ये बड़ा ना ये ब्राउनिश ब्राउनिश शेड के हो जाते हैं, ठीक है। इस वजह से मैंगो है इसके अंदर ऐड, इस वजह से मैं इसको सिर्फ एक रात ज़्यादा से ज़्यादा सेव कर सकते हैं। ये हमारा ड्रिंक रेडी है। ये मैंने बिल्कुल ठंडा कर लेने के लिए रख दिया और फिर हम, हम इसको मेहमानों को सर्व करेंगे। उम्मीद है आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई होगी, लेकिन जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मैं हर दफ़ा कहना भूल जाती हूँ, लेकिन आप तो याद रखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।